नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। आज की क्लास में सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने 1857 से जितने भी करीब पाँच तरह के प्रश्न बनते हैं उनको कवर कर लिया है। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो उसे आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा सविनय अवज्ञा आंदोलन का भी हम लोगों ने टॉपिक कवर किया है। उस जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो उसका एक सेपरेट प्लेलिस्ट उसका भी बना दिया जाएगा। आज का हमारा टॉपिक है तीसरा सविनय अवज्ञा आंदोलन में देखिए हम लोग जानेंगे इसके क्या कारण है, बिहार में इसका किस प्रकार से विस्तार हुआ, इस सविनय अवज्ञा आंदोलन की जो कार्यक्रम और कार्य पद्धति थी उसके बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही इसके प्रभाव को देखेंगे और अंत में इसके निष्कर्ष की तरफ चलेंगे। शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं, वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो नीचे जो है देखिए इंस्टा और जो है सोशल साइट्स ट्विटर का जो है लिंक दिया हुआ है, उसे भी आप ज़रूर फॉलो कर लें ताकि आगे कोई भी बात हमारी जो है वो जारी रह सके। इसमें हम लोग देखेंगे कि ये कौन कहाँ से स्टार्ट हुआ, कब, इसका उद्देश्य, सभी चीज़ों पर विस्तार से इस पर डिस्कस करेंगे। देखिए क्या कहता है। <clears throat> 12 मार्च 1930 में साबरमती से गांधी जी के द्वारा अपने अनुयायियों के साथ ब्रिटिश सरकार के द्वारा आरोपित नमक कानून का उल्लंघन करने, करने के लिए गुजरात में स्थित दांडी तक एक ऐतिहासिक यात्रा किया गया, जिसे गांधी का प्रसिद्ध दांडी मार्च भी कहा जाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये डेट पीटी में पूछा जाता है, कहाँ से, पिछले बार भी पूछा गया था, 12 मार्च 1930 से। ये, ये यात्रा तो हुई, लेकिन प्रश्न यह है कि गांधी जी द्वारा प्रारंभ नमक सत्याग्रह का उद्देश्य क्या था, किस लिए ये यात्रा जो है प्रारंभ की गई। देखिए दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन का उद्देश्य जो है ये पूर्ण स्वराज को घोषित किया गया था। कई दफ़ा पीटी में ये सब प्रश्न पूछा जाता है। तो इस अधिवेशन के जो है अध्यक्ष कौन है वो आपको कमेंट में करके बताना है, लाहौर अधिवेशन 1929 के। आगे देखते हैं, कहता है सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारणों की अगर बात करें तो असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद से ही गांधी जी और कांग्रेस के अन्य नेताओं के द्वारा अगले आंदोलन हेतु लोगों के बीच रचनात्मक कार्यक्रम के माध्यम से कांग्रेस के सामाजिक अधिकार को बढ़ाया जा रहा था। ब्रिटिश सरकार के द्वारा इस समय से पूर्व 1919 के अधिनियम की समीक्षा हेतु साइमन कमीशन का गठन किया गया। अब कब किया गया ये आपको कमेंट में बताना है इसको, ठीक है। बहुत बार ये सब एग्जाम में पूछता है पीटी में।
तो 1919 का जो अधिनियम आया था, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जिसको कहते हैं, इसके समीक्षा के लिए साइमन कमीशन का गठन किया गया, जिसमें सात सदस्य थे और ये सातों सदस्य श्वेत मतलब अंग्रेज सदस्य थे, जो कि ब्रिटिश सरकार की नस्लवादी स्वरूप को उजागर करता है। इससे भी भारतीय लोग कहीं ना कहीं असंतुष्ट थे। बात करें अगले कारणों की तो कहता है 1928 में नेहरू कमेटी के द्वारा भारतीय लोगों की ओर से एक संविधान प्रस्तावित किया गया, लेकिन वह भी असफल हो गया। यानी जो भारतीय और अंग्रेजों के बीच में जो गतिरोध थी वह बना रहा, लगातार वह बढ़ता ही चला गया। अगले कारण की बात करें तो कहता है उन्नीस सौ उनतीस में वैश्विक महामंदी के प्रभाव ने भारतीय लोगों की सामाजिक और आर्थिक समस्याओं को बढ़ा दिया, जैसे कि करों में वृद्धि, महंगाई की समस्या, बेरोजगारी। लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इन समस्याओं के प्रति असंवेदनशीलता दिखलाई। देखिए, बेरोजगारी तो खैर आज भी काफ़ी चरम सीमा पर है। तो ये सारे जो हैं कहीं ना कहीं इस आंदोलन के प्रमुख कारणों में शामिल है। कहता है कि इसी पृष्ठभूमि में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन का आयोजन किया गया, जिसमें कि कहा गया कांग्रेस आगामी आंदोलन में स्वराज के लिए नहीं बल्कि पूर्ण स्वराज के लिए संघर्ष करेगी। आगे देखते हैं क्या कहता है। इसी अधिवेशन में कहा गया कि गांधी जी को यह अधिकार दिया जाता है कि वे जब चाहें जहां चाहें अपना सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर सकते हैं। इसी पृष्ठभूमि में गांधी जी ने तत्कालीन ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड इरविन के सामने ग्यारह मांग पेश की। इन सत, इस सत्र के साथ यदि ब्रिटिश सरकार <clears throat> इन मांगों पर सहानुभूति के साथ विचार नहीं करती है तो उनके पास सविनय अवज्ञा आंदोलन के अतिरिक्त <coughs> दूसरा विकल्प नहीं है। तो ये महत्वपूर्ण रीजन थे। बात करें अगर सविनय अवज्ञा आंदोलन की कार्य पद्धति, उसके कार्यक्रम, नेतृत्व, सामाजिक आधार की, तो देखिए क्रिया पद्धति के अंतर्गत क्या लिखा जा सकता है। कहता है कि असहयोग आंदोलन की तरह सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी संघर्ष विराम संघर्ष को गांधी जी ने इस आंदोलन की क्रिया पद्धति के रूप में स्वीकार कर लिया।
जिसमें साम्राज्यवादी सरकार का विरोध करते हुए भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य पूर्ण स्वराज तथा राष्ट्र निर्माण करने का भाव निहित था। तो आंदोलन की जो कार्यपद्धति थी वो इस प्रकार से तय की गई थी। बात करें कार्यक्रम की तो कहता है सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी ने रचनात्मक एवं नकारात्मक दोनों कार्यक्रम को सम्मिलित किया, जिसमें कि पिछले आंदोलन से अंतर था। और क्या अंतर था? तो अंतर यह था कि इसमें गांधी जी ने अपनी उग्रता का परिचय देते हुए जानबूझकर कानून को तोड़ने, सरकार को कर ना देने की सिफारिश की, क्योंकि उनकी दृष्टि में ब्रिटिश सरकार के द्वारा शासन करने का आधार न्याय पर आधारित ना होकर शोषण पर आधारित था। गांधी जी का ऐसा मानना था कि जो ब्रिटिश सरकार शासन कर रही है वह शोषण कर रही है, शासन नहीं कर रही, और जब वो शोषण कर रही है तो इधर भी जो है कर नहीं देने का जो कार्यक्रम तय किया गया और थोड़ा सा उग्रता को भी बनाए रखा गया। बात करें नेतृत्व की तो कहता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को <coughs> गांधी जी के द्वारा मुख्य रूप से नेतृत्व प्रदान किया गया, लेकिन चूंकि कांग्रेस का वैचारिक आधार लोकतांत्रिक था, अतः भारत के अन्य क्षेत्र में इस आंदोलन के दौरान स्थानीय स्तर पर राष्ट्रवादी नेताओं के द्वारा भी महत्वपूर्ण भूमिकाओं का निर्वहन किया गया। बात करें इसके सामाजिक आधार की तो कहता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन भागीदारी के स्तर पर एक अखिल भारतीय आंदोलन था। इसमें किसान, मजदूर, आदिवासी, शिक्षित वर्ग, भारतीय पूंजीगत वर्ग एवं छात्र, महिलाएं, सभी वर्गों का समन्वय था। मतलब ये पूरी तरह से बात कर लें तो एक अखिल भारतीय था, क्योंकि इसमें जैसे 1857 में कुछ काफ़ी कम लोगों ने, काफ़ी कम एरिया के लोगों ने इसमें सपोर्ट किया था, लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करें तो इसमें सभी जाति वर्ग जो है महिला, छात्र, पूंजीपति सब शामिल थे। इनका ये मिक्सचर था ये आंदोलन। बात करें सविनय अवज्ञा आंदोलन के विस्तार की तो कहता है कि चूंकि सविनय अवज्ञा आंदोलन एक अखिल भारतीय आंदोलन था तो स्वाभाविक है इसका भौगोलिक विस्तार पूरे भारत में हुआ। उत्तर पश्चिम सीमांत के क्षेत्र में खान अब्दुल गफ्फार खां, इन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है, तो इन्होंने जो है उत्तर पश्चिम सीमांत में इसका नेतृत्व किया। कहता है कि महाराष्ट्र के धरसना में एक नमक फैक्ट्री के सामने राष्ट्रवादी सरोजिनी नायडू, इमाम साहेब मनीलाल के नेतृत्व में नमक सत्याग्रह चलाया गया।
जिनके ऊपर ब्रिटिश सरकार ने निष्ठुरता का परिचय देते हुए लाठियां चलवाई, जिसका जिक्र अमेरिकी पत्रकार वे मिलर ने भी किया है। बात करें अब बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन के विस्तार की। देखिए इसमें क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखेंगे, कहानी को नहीं लिखना है, जो महत्वपूर्ण बातें जितने कम शब्दों में जो है पूरा सार निकल जाए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहता है कि गांधीवादी सविनय अवज्ञा आंदोलन ने बिहार में भी अपना व्यापक प्रभाव छोड़ा, जो स्वाभाविक था क्योंकि 1917 से ही बिहार राष्ट्रवादी धारा से जुड़ने लगा था। अर्थात बिहार गांधी बिहार के लिए नवीन नहीं थे, क्योंकि 1917 में इन्होंने अपना पहला सफल सत्याग्रह यहाँ पर किया था और बिहारी लोगों ने गांधी जी के प्रभाव को जाना था, उनसे वे परिचित थे। दोनों का मतलब आप ऐसे कह सकते हैं कि दोनों के बीच में काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग थी। 1920 में भी बिहार ने गांधीवादी असहयोग आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय स्तर पर परिभाषित कार्यक्रम क्रिया पद्धति के तहत ब्रिटिश सरकार का विरोध किया। वही धारा 1930 में स्पष्ट रूप से मुखर हुई। मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं काफ़ी पुराना बॉन्डेशन हो गया था। 1970 से लेकर 1930 तक जो है कई आंदोलन हुए और इसमें बिहारवासियों ने, बिहार ने पूरी तरह से जो है भारत के साथ या गांधी जी के जो कार्यक्रम थे उनको फॉलो किया। कहता है कि सबसे पहले सबसे प्रबल सविनय अवज्ञा आंदोलन की धारा चंपारण एवं सारण के क्षेत्र में दृष्टिगोचर हुई। इसके साथ ही यह बिहार के अन्य क्षेत्रों में भी इसका व्यापक विस्तार हुआ, जैसे पटना में अंबिका कांत सिंह के नेतृत्व में, जबकि दरभंगा में सत्यनारायण सिंह, मुजफ्फरपुर में रामदयालु सिंह और जनकधारी प्रसाद के नेतृत्व में आंदोलन ने विस्तार रूप लिया। आगे कहता है बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान सबसे अधिक सफलता विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार में दृष्टिगोचर होता है और इस संदर्भ में बिहार के महिलाओं की भागीदारी काफ़ी उल्लेखनीय है, जैसे कि पटना में श्रीमती हसन इमाम एवं विंध्यवासिनी देवी के द्वारा विदेशी वस्त्रों के बहिष्कार में स्थानीय महिलाओं को नेतृत्व प्रदान किया गया। ये कई लोग थे जिन्होंने लोगों को अंग्रेज़ों के खिलाफ या विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार में करने के लिए कई सारी जो लोकल जो एरिया थे उनमें उन्हें मोटिवेशन दिया और अपने साथ जोड़ा। कहता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बिहार में चौकीदारी कर रोको आंदोलन भी चलाया गया। ये बीपीएससी में पूछा गया है, पीटी में, ध्यान रखना है इसको, जो कि गांधीवादी आंदोलन का एक खास हिस्सा था जिसमें कि सरकार को कर न देने की बात कही गई थी।
कहता है जब मार्च 1931 में गांधी और इरविन के बीच एक संधि होता है तो उसके बाद गांधीवादी सविनय अवज्ञा आंदोलन राष्ट्रीय स्तर के साथ साथ बिहार में भी स्थगित हो जाता है। बात करें सविनय अवज्ञा आंदोलन की क्या सीमाएं थीं तो इसमें जानेंगे। कहता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की सबसे पहली सीमा तो यह है कि इसमें असहयोग आंदोलन की तुलना में मुस्लिम समुदाय की भागीदारी घट गई। हालांकि भारत के सीमांत क्षेत्र में खान अब्दुल गफ्फार खां के अनुयायियों ने जरूर इस आंदोलन में भाग लिया था। कहता है सविनय अवज्ञा आंदोलन में मजदूरों की भागीदारी भी कुछ सीमा तक घट गई, क्योंकि मजदूर वर्ग जो हैं ये समाजवादी विचारधारा से प्रभावित होकर अपने वर्गीय हितों के आधार पर संगठित होने लगे थे। बात करें इस आंदोलन के प्रभाव की तो कहता है कि पहली बार इस आंदोलन ने कांग्रेस इस आंदोलन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज को अपना उद्देश्य घोषित किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन अपने पूर्ववर्ती असहयोग आंदोलन के सापेक्ष भौगोलिक और जनभागीदारी के स्तर पर काफ़ी व्यापक रहा। मतलब इससे पूर्व जो आंदोलन हुआ था इससे ये काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल बड़ा था। इस आंदोलन में पहली बार महिलाओं की भूमिका काफ़ी दिखी, महिलाओं ने इसमें हिस्सा लिया, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया। इस आंदोलन में पहली बार सरकार के द्वारा बनाए गए कानूनों को जानबूझकर उल्लंघन करने का भी सुझाव लोगों को दिया गया। आंदोलनकारियों ने इसे बड़े पैमाने पर इसको मनाया। तो ये सारे इसके प्रभाव थे। बात करें इसके निष्कर्ष की तो देखिए कहता है संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि भले ही सविनय अवज्ञा आंदोलन अपने घोषित उद्देश्य को प्राप्त करने में सफल नहीं रहा, लेकिन निसंदेह यह आंदोलन ब्रिटिश साम्राज्यवाद के सापेक्ष भारतीय राष्ट्रवादी विचारधारा को एक मजबूत इसने आधान आधार आधार जो है इसने प्रदान किया। तो ये निष्कर्ष है। प्रश्न देखिए क्या है, सविनय अवज्ञा आंदोलन भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के स्वरूप में क्रांति का क्रांतिकारी परिवर्तन था, टिप्पणी कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन के उद्भव के पीछे उत्तरदायी कारकों का उल्लेख करते हुए बिहार में उसके द्वारा जो कुछ प्रभाव हुए उनका मूल्यांकन करिए। तो देखिए जितने भी सविनय अवज्ञा आंदोलन से प्रश्न बनते हैं उनको एक एक करके कवर किया जाएगा। चूँकि अब दुर्गा पूजा का टाइम है तो थोड़ा इसमें समय कम मिलता है, लेकिन मेंस में काफ़ी समय है, तो आप अपनी तरफ से लगे रहिए। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।